जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित है एक नए वीडियो में और ये वीडियो आपके सामने है। आशा है आंसर की देखने के बाद आप कुछ दुविधा में होंगे, कोई खुश होंगे। जो पहले आंसर की देखने के बाद जिनका अच्छा नंबर है, पासिंग हो चुके हैं, पास हो चुके हैं, उन सभी के लिए, उन सभी को हमारे तरफ से, आपके अपने YouTube channel naukari tak की तरफ से ढेर सारी बधाइयाँ। और अगर बिहार राज्य के अगर बच्चे लोग हैं, अभ्यर्थी लोग हैं, उनको भी बधाइयाँ, चूँकि वो सातवें चरण जो बिहार शिक्षक बहाली है उसमें आप अगर डिग्री भी कंप्लीट है, जो भी बी एड डी एल एड वो भी कंप्लीट है, इधर अगर CTET पास हो गए हैं तो आप चिंतित नहीं होना है, आप सातवें चरण में भागीदारी भाग ले सकते हैं और आप भविष्य के भावी शिक्षक नहीं बल्कि शिक्षक बनेंगे। ठीक है, चलिए उसी कड़ी में एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा है कि सर आंसर की, आंसर की तो मैंने देख लिया, किसी का नंबर मैंने क्या लिखा है, नॉर्मलाइजेशन होगा क्या? तो कहने का मतलब ये हुआ, आपको पता है कि CTET जो है, CTET CTET का जो आंसर की आया है वो अभी ओरिजिनल आपका मार्क्स नहीं आ रहा है, आप कहीं हो सकता है ऊपर नीचे गलती मिलाने में कर रहे होंगे एक दो नंबर। आपको पता है CTET में केंद्र में, केंद्र जो है, केंद्र में, केंद्र में जो है, केंद्र में यानी सेंट्रल में, अगर आप केबीएस केंद्रीय विद्यालय D triple S B super TET central में जाना चाहते हैं तो पता है ना आपको, जनरल, जनरल में कोई हो, मेल हो या फीमेल, बात समझिएगा, उन सभी को नब्बे नंबर लाना है। और जो भी ओबीसी में आते हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, इन सबको कितना लाना है, बेरासी नंबर। कितना लाना है, बेरासी पर वो पास माने जाएंगे, बेरासी पे पास माने जाएंगे। ये अभी हम केंद्र का बता रहे हैं, बिहार राज्य में शिक्षक बनने के लिए मैं अभी नहीं, नहीं बताया हूं, वो अगले वीडियो में बताऊंगा। तो ऐसे में क्या हुआ है कि आप जब आंसर किसे मिलाते होंगे तो जो, जो जनरल वाले हैं उनको नवासी आ रहा है, और कोई ओबीसी एससी एसटी में आ रहा है तो किसी का इक्यासी आ रहा है, तो वो तो समझ गए होंगे हम फेल हो गए, क्योंकि आपका एक नंबर कम आ रहा है, किस इक्यासी, आज जो जनरल वाले हैं उनको नवासी आ रहा है, एक नंबर कम। अब वो क्या करें? तो आप परेशान नहीं होना है, एक नंबर आपका हो सकता है कि बढ़ेगा ही, घटेगा नहीं, क्योंकि आप जब मिलाते होंगे तो एक दो नंबर मिस्टेक भी आपका होता होगा, है ना, क्योंकि मिलाने में भी समस्या होता है। एक रिस्पॉन्स की हुआ जो आपका अपना दिया हुआ आंसर है, और मेन एक आंसर की है प्रोविजनल आंसर की जो बताए हुए हैं उससे मिलाइए, तो बड़ी दुविधा होती है मिलाने में, है ना, दो दो मोबाइल रखते होंगे, तो घबराना नहीं है। अगर एक नंबर किन्हीं का भी कम है, किसी भी कैटेगरी में है तो मुझे कंफर्म है कि आपका एक दो नंबर बढ़ेगा ही। तो नॉर्मलाइजेशन बोला गया है कि होता है, लेकिन बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन इसीलिए आपको एक नंबर बढ़ेगा, क्योंकि आप भी तो मिस्टेक करते होंगे मिलाने में आंसर की में।
तो ये मेरा कहना है, नॉर्मलाइजेशन हो नहीं हो तो बहुत सारे लोग कहते हैं नॉर्मलाइजेशन हो गया मेरा, मैं पास हो गया, एक नंबर मान लीजिए आपका बढ़ गया रिजल्ट में, तो आप तो बोलेंगे कि मेरा नॉर्मलाइजेशन हो गया, वो सब छोड़िए, हो नहीं हो आप पास हो जाएंगे। जिनका भी एक एक नंबर कम है जिस भी कैटेगरी में, वो सभी पास हो जाएंगे। ये हमारी शुभकामनाएं हंड्रेड टेन परसेंट, ठीक है। तो ये समझ लो आपके लैंग्वेज में कि नॉर्मलाइजेशन होगा, एक से दो नंबर का होगा, अब ऐसा नहीं कि दस नंबर बढ़ जाएगा। और नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, नॉर्मलाइजेशन का ठेठी सिंपल मतलब में कहे तो यही होता है कि मान लीजिए चौबीस शिफ्ट में एग्जाम चला, CTET का एग्जाम अट्ठाईस दिसंबर से लेके और सात फरवरी तक चला है, और बीच में जो कैंसिल हुआ वो मिला जुला के चौबीस से पच्चीस शिफ्ट में एग्जाम चला है। तो नॉर्मलाइजेशन का मतलब हुआ जिस शिफ्ट का क्वेश्चन लेवल ऊपर नीचे हाई होगा उसका थोड़ा बढ़ जाएगा नंबर, एक दो नंबर, तो यही नॉर्मलाइजेशन है। तो मेरा जहां तक है आपका होगा ही एक से दो नंबर नॉर्मलाइजेशन होगा। जो भी एक नंबर से जिनका कम होगा वो सभी बिंदास रहे और सभी पास होंगे, ठीक है। और एक क्वेश्चन और आपका है कि सर रिजल्ट कब तक आएगा सर, ये बता दीजिए। तो मैं ये भी बता दूं रिजल्ट, ये रिजल्ट अब कब आएगा। जहां तक इसकी मैंने जो आ, मेरा भी एक्सपेक्टेशन था कि पच्चीस छब्बीस तक आपका आंसर किया था, लेकिन चौदह को दे दिया। तो इससे मुझे लगता है कि रिजल्ट भी आपका, रिजल्ट भी आपको फरवरी के अंत तक मिलेगा, फरवरी के अंत तक देखने को मिलेगा, फरवरी के अंत तक, यानी मैं कंफर्म हूं कि इस महीने के लास्ट तक आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। मैं भी बोला हूं मार्च में आ सकता है, पंद्रह मार्च को, लेकिन आंसर की देखने के बाद लग रहा है कि आपको रिजल्ट फरवरी के अंत में ही आ जाएगा, यानी सात से आठ दिन में आपको रिजल्ट भी आ जाएगा, पांच से सात दिन में, बहुत जल्द आएगा, क्योंकि जिस तरह आंसर की दिया है। चलिए ठीक है, और वीडियो देखते रहिए, क्योंकि वीडियो आपके लिए मैंने बहुत बढ़िया बढ़िया लाया है और समझाया, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, इसके लिए तहे दिल से हम आपको सलाम करते हैं। और कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट में लिखिए, आपके कमेंट को हम देखते हैं, एनालिसिस करते हैं, फिर वीडियो बनाते हैं, ठीक है। अगर किन्हीं को नहीं मिलता है तो जाना है यूट्यूब पे, यूट्यूब पे बोलना है naukari tak, ये चैनल खुलेगा, जाइए चैनल के अंदर जाइए और उसके बाद प्ले लिस्ट में जाइए, उसमें हम बना दिए ctet answer key, एक फोल्डर है ctet answer key करके, उसमें सब वीडियो मैंने डाल दिया है, आपको कोई परेशानी नहीं होगा, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।